आज हम बनाएंगे ब्रेड पिज़ा यह बहुत ही टेस्टी होता है और यह तुरंज बन जाता है इसके लिए उमने एक ब्रेड पिज़ा सॉस पिज़ा सॉस आप ब्रेड पे लगा लिए अच्छे से मैं पिज़ा सॉस ब्रेड पे अच्छे से लगा दिया है अब हम लेंगे मियोरीस इसे आप ब्रेड पे अच्छे से लगा लिज़े अच्छे से लगा लिज़े अब हम लेंगे ओर एक अच्छे से लगा लिए आए अब हम लेंगे और एक आणों जिसमें आप थोड़ा थोड़ा डाल देचें अब हम लेंगे चिली फ्लेक्स, इसे हम प्रेट पर डाल रहेंगे, एक चीज स्लाइस लेंगे आप, इसमें मैं हाफ लूँगी और हाफ मैं पहले अपने बेस पर लगा दूँगी, आप देख सकते हैं कि मैं छोटे-छोटे टोकडों में करके लगा रहे हूं जिससे यह अच्छे से पूरे ब्रेड में लग जाएं, फिर मैं टमाटर लूँगी छोड़े से, यह मैंने छोटे-छोटे टोकडों में काट ली हैं, इसे पूरे ब्रेड पे मैं लगा दूँगी, अनियन, यह बहुत ही टेस्टी बनता है, इंस्टेंट रेसिपी है, इसे आप जरूर ट्राई करें, हाफ स्लाइस चीज मैंने फिर से लिया है, इसे पूरे बेस पे मैं लगा दूँगी उपर से, हुआ है, इसे पांची बनता है, इसे चीज मैं लगा दूँगी, खए, पूरे, बनत्त प्रूर को दूरे बनता है, इसे फिर से बनता है, इसे बनता है, इसे जर से बनता है, अब इसे हम माइक्रोवेव करेंगे पाच मिएट माइक्रोवेव में हमें यह आई स्टेंड वाला स्टेंड यूज़ करना है अब इसमें हम अपना इसमें लगा देंगे अब इसमें मैं किट्स डिलाइट पर क्लिक करूंगे स्टार्ट यह हमारा प्रेट पिज़ा रेडी हो रहा है यह बस पांच मिट में रेडी हो जाएगा देखे हमारा प्रेट पिज़ा रेडी हो गया खाने के लिए यह बहुत ही टीस्टी देख रहा है इसे जरूर एक बड़ ट्राए करें बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा यहू ने धक्यु आल्यातान सब्सक्राइब टीमा बल्द प्सप्रेव 0